और ये देखिए चूहों का काम, ये देखो मैं आपको दिखाऊं, ये देखो इसके अंदर पानी जाएगा और मेरा जो है सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स ख़राब हो जाएंगे। तो भाई ये बात थी कि लाखों का चीज़ जो है मैं क्यों कह रहा था। तो भाई बात ऐसी है, ये है मेरी टाटा altroz, जैसे कि आपको पता है एक्जेड वेरिएंट है ये। तो भाई मैंने कुछ टाइम पहले अभी एक शॉर्ट वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि भाई इस गाड़ी का जो एंटीना चूहों ने खा लिया है। मतलब मेरे को बता दे हुए थोड़ा सा ऐसा लग रहा था कि भाई चूहों ने खा लिया है, मतलब जनरली ये काम कुत्ते करते हैं, बट मेरे केस में जो है चूहों ने खाया है। इस गाड़ी के अंदर चूहे घुस गए थे। मैं आपको जो है इंजन ब्रेक की साइड दिखा देता हूँ कि भाई ये देखिए इस गाड़ी में क्या करा है, और इनका मैंने इलाज कर दिया। इलाज के ऊपर मैं अभी आगे बात करूँगा, बट मैं पहले आपको जो सबूत तो दिखा दूँ, क्योंकि भाई आप ऐसे ही कह दोगे कि भाई कुछ नहीं हुआ, ये और नहीं हुआ। तो भाई ये देखो हाल चूहों ने करा क्या है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी वायरिंग पे पूरे पूरे कट के निशान है, थोड़ा सा जो है ये देखिए ये बाइट कर रखा है। अगर मैं कपड़े से साफ़ या किसी चीज़ से साफ़ करके दिखाऊँ ना, इंजन जो गंदा हो गया, क्योंकि मैं अभी गाड़ी को जो 800-900 किलोमीटर चला के लाया हूँ राजस्थान से। तो भाई ये कट आया है इसके अंदर, वायरिंग पे कट्स मार रखे हैं। और ये देखिए आप यहाँ देखिए चूहों की करामत, उनका सारा समझ जाओ उन्होंने क्या क्या कर रखा है। सब उनकी जो मसैगन जो होती है वो सब यहाँ पे पड़ी है। और जो यहाँ पे बैटरी पे भी उन्होंने यहाँ कट के निशान मार रखे थे। मतलब ऑल ओवर जो है जगह जगह है ना इसके अंदर। ये देखिए आप, ये देखिए मैं आपको दिखाऊं, ये देखो ऑक्सीजन सेंसर पे भी ना उन्होंने देखो काट के ये कर रखा है। ये चीज़ें जो देखो आप कर रखी हैं। तो भाई अब तो मैंने इनका इलाज कर दिया, बाकी जो चूहे इसके अंदर भी घुस रहे हैं ये आपको दिखाऊंगा। भाई देखो इस चीज़ में देखो क्या क्या निकलेगा। खैर मैंने अब निकाल दिया, बट ये देखो आप यहाँ चीज़ें देखना ये पड़ी हुई हैं। तो भाई चूहे इसके अंदर घुस रहे हैं और ये भी इसका ये देखो ये निकला, ये देखो ये सब काट रहे हैं थे अंदर, ये देखो ये देखो ये ये निकला। तो भाई इसके अंदर बहुत बुरी तरीके से चूहे यहाँ से घुसे हैं, यहाँ घुसे। Thank God कुछ काटा ज़्यादा नहीं है, बट उन्होंने जो वायरिंग पे दांत मार रखे हैं, देखो यहाँ की साइड मार रखे हैं, यहाँ मार रखे हैं, यहाँ ये रे इधर नीचे की साइड है। तो भाई जगह जगह ना उन्होंने अपना काम तो कर दिया। और भाई देखो लाखों का नुकसान होगा सीधा सीधा इसके अंदर। लाखों का इसलिए कह रहा हूँ कि भाई कुछ ऐसी चीज़ काट दी या फिर रेडिएटर का पाइप काट दिया या कुछ काट दिया ना और अब मुझको पता नहीं चला, तो भाई इंजन जाएगा सीधा सीधा। तो भाई ये तो मैंने बात कर ली कि गाड़ी के अंदर हुआ क्या, और ये जो है मेरा एंटीना काट दिया है, मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। तो आप देख लो, मैं फ़ोटोज़ भी दिखा दूँगा।
तो भाई अब मैं बात कर लेता हूँ कि मैंने क्या इलाज किया इनके अंदर। तो भाई ये है वो चीज़, ये मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा था, बट हुआ क्या, आप ये कह रहे होंगे कि भाई काफ़ी टाइम से यूज़ तो तू कर रहा था तो फिर चूहे कैसे घुस गए? तो भाई गाड़ी गई थी वॉशिंग के लिए और इसका इंजन विंजन साफ़ हुआ था अभी तीन चार महीने पहले, और उसके बाद से मैं ये, मैंने जो ये स्प्रे डाला नहीं था, मैं भूल गया था। और मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं, चीज़ें भूल जाते हैं भाई, बहुत सारी चीज़ें हो जाती है बिहाइंड द सीन, तो मैं भूल गया था। और मैंने फिर देखा कि एक दिन भाई ऊपर का एंटीना वेंटीना सब जो है चूहों ने कर दिया काम। तो भाई ये प्रोडक्ट मैं काफ़ी साल से यूज़ कर रहा हूँ, मतलब तीन चार साल हो गए हैं जब मेरे पास फोर्ड थी, सब जब से मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो भाई ये है ये, खैर इसे कपड़े से मैं क्यों पकड़ रहा हूँ वो आपको मैं बता देता हूँ। नो एंट्री का ये जो है rat repellent है और फॉर कार्स है, आप ये देख लो। तो इसके बारे में बात करूँ, ये जो चीज़ है ना काफ़ी जो बढ़िया दी गई है, मतलब इससे जो है चूहे गाड़ी के अंदर आते नहीं हैं और आते भी हैं तो वायरिंग नहीं काटते। अब ये दोनों चीज़ मतलब मैं क्या बता रहा हूँ वो मैं आपको बताता हूँ डिटेल के अंदर, तो आप जो थोड़ा समझ जाएंगे। भाई मैंने जो है इसको अगर छिड़कता हूँ तो ये स्प्रे का तो काम करता है कि भाई स्प्रे से इसके अंदर स्मेल बहुत तगड़ी आती है। जैसे आपको देख सकते हैं इसके अंदर जो है ये आपको मास्क और ये पन्नी वन्नी ग्लव्स व्लव्स मिलते हैं, जिसकी वजह से मतलब आपको ये इस तरीके से जो है करना होता है, वो अभी मैं आगे आपको बता दूंगा। बट क्या है कि भाई इसकी जो स्मेल तो बहुत गंदी है, मतलब लिटरली चूहों को ही पसंद आती है, बट ये जो वायरिंग के ऊपर ना पूरी कोटिंग कर देता है, और वो जो कोटिंग आती है ना जिसकी वजह से चूहा आ भी जाए ना तो भाई तार नहीं काटते। ये चीज़ मैंने नोटिस करी है इसके अंदर। भाई कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, कोई ब्रांड ने मुझे कोई ये चीज़ नहीं दी है, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और एक साल पहले से यूज़ करता हुआ आ रहा हूँ, तब मैं आज ये रिव्यू दे रहा हूँ। मैं आपको दिखा भी दूंगा कि मैंने कब ख़रीदा था। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगी कि भाई चलो स्मेल ख़त्म हो गई या पंद्रह बीस दिन के पच्चीस दिन के अंदर एक महीने का स्मेल ख़त्म हो गई, बट इसके अंदर ऐसा है कि भाई स्मेल तो ख़त्म हो जाती है, बट इसका जो है मतलब कहते हैं ना वो प्रोटेक्शन ख़त्म नहीं होती, जिसकी वजह से जो है मतलब चूहे वायरिंग नहीं काटते फिर, क्योंकि भाई वो चीज़ कड़वी लगती है। अब ये कड़वी का सीन क्या है कि भाई एक दिन मेरे साथ गलती से मेरा ये पन्नी वाले जो ग्लव्स है ना फट गया था, मेरे हाथ पे लग गया था, और भाई ट्रस्ट करना, और मैंने कितना भी साबुन से धो लिया, दो दिन तक मेरे हाथ से ये छुटा नहीं। छुटा मतलब ऐसा नहीं कि भाई मतलब वो जो उसका मतलब कहते हैं ना कि <laughs> मतलब खाना खाते हुए भी मेरे को हल्का सा इसका टेस्ट आ रहा था। तो भाई ये चीज़ ना इसलिए मैंने कपड़े से पकड़ लगी, कई बार ना इस पर भी लग जाता है छिड़कते वक्त, तो इस चीज़ का ध्यान रखें जब भी आप इसको यूज़ करें ना, तो भाई आप जो अपने हाथों में ग्लव्स और जो है मुंह पे मास्क ज़रूर पहन लेना, क्योंकि भाई अगर आप ऐसा नहीं करते तो ये चीज़ आपके हाथ पे लग जाएगी। और ट्रस्ट में आप कितना भी साबुन से हाथ धोते रहो भाई दो दिन तक ना इसका असर जाने नहीं वाला। तो भाई इतना ये स्ट्रॉन्ग है।
बाकी मास्क इसलिए पहन लेना, इसकी स्मेल बहुत तेज़ है, जिसकी वजह से आपको जो वॉमिटिंग और जो है ऐसा मन करेगा कि आपको बहुत ज़्यादा सर में दर्द हो रहा है। तो मेक श्योर ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा जब भी आप इसको यूज़ करें ना, तो भाई इस चीज़ को आप ज़रूर मतलब कर लेना कि भाई मास्क और जो है ग्लव्स ज़रूर पहन लेना, जो कि इसके अंदर आते ही हैं। तो ये बात रही, मैंने इस चीज़ के आपको बारे में बताया। अब मैं बात कर लेता हूँ कि भाई कितने का आया। तो अप्रॉक्स मेरे को उस टाइम पे ये 500 से 600 रुपये का पड़ा था, बट प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। अमेज़ोन का मैं आपको लिंक दे दूँगा, तो आप जो है वहाँ से बाई कर सकते हैं। बाकी आप ये देख लीजिए, ये है वो चीज़। यूज़ की बात करूँ तो भाई इस बॉटल की ये देखिए प्राइस भी लिखा है 525, दो सौ एम एल की बॉटल है और ये सब मेथड लिखा हुआ है यूजेज का। यूज़ की बात करूँ तो भाई मैं किस तरीके से यूज़ करता हूँ, सीधा मैं आपको एक बार जो है अप्लाई करके दिखा देता हूँ। थोड़ा सा अप्लाई करूँगा क्योंकि भाई देखो मैं ऑलरेडी अप्लाई कर चुका हूँ। तो कुछ इस तरीके से ये अप्लाई करना है आपको। ये चीज़ आप देखिए, और इतनी दूर से पूरी गाड़ी पे इस तरीके से, मतलब फुहार सारी जगह जानी चाहिए। देखो मेरे हाथ पे भी आ गया यार, इसलिए मैं यूज़ नहीं कर रहा था, बट ठीक है कोई बात नहीं, मैं वॉश कर लूँगा। ये तरीके इस तरीके से आपको जो है यूज़ करना है। एक चीज़ का आप ध्यान रखें, जब आप ये चीज़ को यूज़ करें ना, देखो मैंने तो ऐसे दिखाने के लिए आपको बता दिया, मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुका था। इंजन आपका वॉश होना चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए, उसके अंदर मतलब कोई भी धूल मिट्टी नहीं होनी चाहिए। फिर इसको आप जो है ठंडे इंजन पर यूज़ करो ज़्यादा बेटर है। और यूज़ करने के बाद ना मैंने जो पर्सनल अपने मैं करता हूँ, रात के टाइम यूज़ करता हूँ, उसको मतलब गाड़ी को बंद ही रहने देता हूँ, जिसकी वजह से क्या है कि फिर चूहे आते ही नहीं हैं। तो भाई मैं ठंडे इंजन पर यूज़ करता हूँ और रात के टाइम ज़्यादातर मैं इसको लगा के छोड़ देता हूँ। और ये चीज़ आपको जो हर तीन महीने या चार महीने के अंदर रिपीट करनी है। और आप जो गाड़ी की वॉशिंग ज़्यादा कराते हो तो भाई फिर तो हर वॉश के बाद ही करना। अगर आप इंजन वॉशिंग ज़्यादा कराते हो, मैं पर्टिकुलर इंजन वॉशिंग की बात कर रहा हूँ, बाहर वॉशिंग की बात नहीं कर रहा। और एक चीज़ और बेस्ट पार्ट क्या है इसका कि भाई देखो यहाँ पे होते ही A B S A B S का तार देखो ये आ रहा, मैं आपको पास से दिखाता हूँ, ये देखो। तो भाई इस पे भी मैंने छिड़क रखा, आप ऊपर देखिए वो देखिए निशान छिड़कने का, जिसकी वजह से क्या है कि बहुत सी बार ना हमारी गाड़ी के अंदर ए बी एस की लाइट आ जाती है, तो वो चीज़ ना मतलब इससे याद है कि भाई चूहे तार काट देता हूँ मैं जो है यहाँ भी इसके अंदर देखो, यहाँ भी छिड़क देता हूँ, यहाँ पे देखो ए बी एस का तार है तो यहाँ भी मैंने छिड़क रखा है। ऐसे आपको जो चारों टायर में छिड़कना है और यहाँ की साइड भी छिड़कना है। देखो ये चूहों के निशान है चढ़ने के यहाँ से, तो आपको यहाँ से भी छिड़कना है। ऑल ओवर जो वायरिंग है कंप्लीट आपको जो है इसको इसके ऊपर जो है स्प्रे करना है। और ये देखिए चूहों का काम, ये देखो, ये देखो मेरा ग्लव मतलब ये जो फ्यूज़ बॉक्स है काट दिया है। और अब मैं जब गाड़ी की वॉशिंग कराऊंगा तो उसके अंदर पानी जाएगा और मेरा जो है सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स ख़राब हो जाएंगे। तो भाई ये बात थी कि लाखों का चीज़ जो है मैं क्यों कह रहा था, तो भाई लाखों का नुकसान हो जाएगा भाई। ये देख लो, ये मैं आपको दिखाना ही भूल गया था।
तो ये ऐसा कुछ यूज़ मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको यूज़ करना है, कितने टाइम में यूज़ करना है। तीन महीने के अंदर आप कर लेना और ये बॉटल आपकी जो साल डेढ़ साल चल जाएगी। मेरी तीनों गाड़ियों पर यूज़ करने के बाद भी एक साल से ऊपर होकर अब भी जो है थर्टी परसेंट बच रहा है। तो यही था भाई इसका रिव्यू जो कि मेरे को आपको बताना था, काफ़ी जो अच्छा है। कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, बाकी कोई भी आपका सवाल रह गए हो या कुछ भी हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। बाकी इंस्टाग्राम पे आप मेरे को फॉलो कर लीजिए। बाकी ऐसा तो कुछ बताने लायक था नहीं कि भाई किस तरीके से यूज़ करना है, किस तरह क्या करना है, वो मैंने आपको बता दिया है। और एक चीज़, हाँ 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 हाँ, बहुत से लोगों का ये कमेंट आया था उस शॉर्ट्स पे कि भाई इसकी जो स्मेल है कैबिन के अंदर आती है, जब हम एसी यूज़ करते हैं तो भाई कुछ भी नहीं आती। हाँ, अगर आपकी पुरानी गाड़ी हो, आपने वायरिंग वायरिंग का काम करा रखी हो, चीज़ें छिड़वा रखी हैं और कहीं से छेद है या कुछ है तो तो भाई आएगी, बट वैसे नहीं आने वाली। बाकी मुझे बहुत स्मेल आ रही है अब इसमें से, मैंने आपको यूज़ करके बस बताया है। तो यही था कुछ इसका, ये कि भाई नो एंट्री का है, ये नो एंट्री है इसका नाम, नीचिम कंपनी का, और rat repellent for car. तो भाई मैंने आपको ये चीज़ दिखा दी, कब लिया, कब का मैन्युफैक्चर है। और एक चीज़ और, ये बेस्ट बिफोर 24 मंथ्स है फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग डेट, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो भाई अगर आपको ये चीज़ यूज़ करनी है तो आप यूज़ कर सकते हो, मेरी तरफ से रिकमेंड है, तो आप ये ले सकते हो। Till then bye, take care, ध्यान रखें अपना। मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में।